नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं IVTV. मोकामा से आरजेडी विधायक Anant Singh को लेकर के आज अदालत में फैसला होने वाला है। दरअसल ये मामला 2019 का ही है, जब Anant Singh के पैतृक आवास पर छापेमारी की गई थी और उनके यहाँ से ए के फोर्टी सेवन कारतूस और हैंड ग्रेनेड जैसे घातक हथियार बरामद किए गए थे, जिसके बाद Anant Singh के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था और आज उस पर अंतिम फैसला आने वाला है, जिस पर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। बिहार के पटना में मोकामा से विधायक अनंत कुमार सिंह के खिलाफ चल रहे मामले पर एमपी एमएलए कोर्ट में आज यानी कि मंगलवार को सुनवाई होगी और फैसला लिया जाएगा। पटना पुलिस को छापेमारी में Anant Singh के पैतृक आवास से आधुनिक हथियार ए के फोर्टी सेवन राइफल, कारतूस और हैंड ग्रेनेड मिले थे। 16 अगस्त 2019 को बाढ़ थाने में इसके लिए एफआईआर दर्ज कराई गई थी। इस मामले में पुलिस अभियोजन पक्ष और बचाव पक्ष की अदालत में बहस पूरी हो गई है। Anant Singh अभी पटना के बेऊर जेल में बंद हैं। पटना के एमपी एमएलए कोर्ट के विशेष जज त्रिलोकी दुबे ने मंगलवार को इस केस के फैसले की तारीख तय की है। इस मामले को बिहार सरकार ने विशेष कांड की श्रेणी में रखा है। आरोप के खिलाफ ट्रायल के लिए विशेष लोक अभियोजक को नियुक्त किया गया है। इस मामले का स्पीडी ट्रायल भी चलाया गया। इस केस की जांच बाढ़ अनुमंडल के तत्कालीन एसपी लिपि सिंह और विधायक अनंत कुमार सिंह एवं केयरटेकर सुनील राम के खिलाफ कोर्ट में चार्जशीट दाखिल की थी। एमपी एमएलए कोर्ट ने इस मामले में विधायक Anant Singh और केयरटेकर के खिलाफ 15 अक्टूबर 2020 में आरोप गठित किया था। इसके बाद नियुक्त विशेष लोक अभियोजक ने 13 पुलिस गवाहों को कोर्ट में पेश किया। वहीं Anant Singh की ओर से बचाव पक्ष में 33 गवाह पेश किए गए। दोनों पक्षों की सुनवाई सोमवार को पूरी हो गई और अब आज यानी कि मंगलवार को कोर्ट अपना फैसला सुनाएगी। 16 अगस्त 2019 को पटना पुलिस ने Anant Singh के बाढ़ थाना के लदवा गांव में स्थित पैतृक घर पर छापेमारी की थी और इस दौरान उनके पुश्तैनी मकान से प्रतिबंधित हथियार ए के फोर्टी सेवन, तैंतीस जिंदा कारतूस और दो हैंड ग्रेनेड बरामद किए गए थे। बाढ़ थानाध्यक्ष ने ही उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी और इसको लेकर के लगातार कार्रवाई जो है Anant Singh के खिलाफ चल रही थी। कोर्ट में उनकी कई दफे सुनवाई हुई और कल आखिरी बहस जो है वो पूरी हो गई और फैसले के लिए कोर्ट ने आज की तारीख तय की थी, यानी कि मंगलवार को आज उनके जो उनके ऊपर जो मुकदमा चल रहा है उसका अंतिम फैसला आने वाला है और सबकी निगाहें इस पर टिकी हुई है कि आखिर अदालत क्या फैसला लेती है। जो भी फैसला होगा उससे भी आपको अपडेट कराएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए IVTV के साथ। धन्यवाद।
IVTV देखता है इंडिया। IVTV देखता है इंडिया। IVTV देखता है इंडिया।